प्यारे प्यारे से गोईंकन्स को मेरा खलूस बरा सलाम बच्चो जैसे कि आप जानते हैं हम अपनी किताब का सबक नंबर पांट जो एक नजम की सूरत में है जिसका नाम है कोयल जो हम पढ़ चुके हैं जिसके सवालात को भी हम हल कर चुके हैं अब कुछ और सवालात है बच्चो ये आपका किताबी काम है ये आप किताब पर ही करेंगे सवाल नंबर एक है खाली जग्वों को पुर कीजिए तो बच्चो मैंने खाली जग्वों को पुर कर दिया है तो मैंने जुमले मुकमल भी कर लिये है सबसे पहला जुमला था तेरी खाली जगा काली काली तो हमने नजम में पढ़ा था तेरी रंगत काली काली तेरी सूरत भोली बाली तो खाली जगा में आप लिखेंगे भाली तीसरा है खाली जगा पहले थी वाली ढाली ढाली तो यहाँ पर आप लिखेंगे उड़ने वाली ढाली ढाली तो चौथा जुमला है कोयल तेरी खाली जगा निराली तो खाली जगा में हम क्या लिखेंगे कोक निराली को यलतीरी कूख निराली बन में खाली जगा मचाने वाली खाली जगा मैं हम लिखेंगे शोर तो ये जुमला बनेगा बन में शोर मचाने वाली तो मैं उमीद करूँगी इसके साथ आपको जहनशीन करनी है आपकी नजब और ये सारी खाली जगू को पुर करना है तो बचो इसके बाद दूसरा सवाल है कालम अलिख को कालम बे के साथ मुनासिब तो जोड दीजिए तो मैंने ऐसे जोड़ा है कि मैंने एक जासा रंग बर दिया है उस तरह से मैंने इनको एक दूसरे के साथ जोड दिया है जैसे तेरी रंगत काली काली जो ये किताबी काम करने के लिए आपको एक बार अपनी नजम को अच्छे से याद करना होगा तो आपके लिए इस तारा बहुत आसान हो जाएगा तेरी सूरत भूली बाली उडने वाली डाली बन में शोर मचाने वाली कोयल तेरी कूख निराली खुश होता है बाग कमाली आप देख सकते हैं इन सब का मैंने रंग एक जैसा बर दिया है ताकि आपको आसानी से दिखे कि कौन सा किसके साथ मिलाना है इसको कलर स्कीम भी कहते है तो मचो और एक सवाल दिया गया है आपकी किताब पे जो है जैर ने दिये गए खाकि के खानों के हरूफ से डाये बाये या उपर नीचे तीन परिंदों के नाम चुनकर डायरा बंद कीजिए और उनको नीचे लिखे एक परिंदे का नाम मिसाल के तौर पर दिया गया है तो बचो सबसे पहला था चीम ये और लाम चील ये पहले ही लिखा गया है आपकी किताब पे दूसरा जो मैंने परिंदा डूंडा वो है तोता तोई वाव तोई अलिफ बन गया तोता जो कि मैं इधर नीचे लिखूंगी आप भी इसी तरह से इन खानूं के नीचे आपके लिए जगा दी गई है वहाँ पे आपको तीन परिंदों के नाम लिखने है उसके बाद है दूसरा जो मैंने डूंडा चीम डे छोटी ये अलिफ बन गया चिरिया और एक परिंदे का नाम जो है वो है कीफ, बे, वा, ते, औरे बन गया कबूतर तो बचों ये आपका किताबी काम है इसी तरह से साफ साफ आप अपनी किताब पर ही करेंगे उमीद है आपको इस अच्छे से समझ आया होगा आज के लिए इतना ही बाकी